Hello dear student, welcome to my channel. आइए इस वीडियो में हम लोग chapter two linear equations in one variable start करते हैं। और इसके पहले चैप्टर का सॉल्यूशन अगर देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पे है, आप देख सकते हैं। ठीक है, इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले बच्चों हम लोग कुछ बेसिक टर्म पढ़ लेते हैं कि इसमें कौन-कौन सा टर्म आएंगे। ठीक है, सारे टर्म को पहले पढ़ लेंगे, उसके बाद एक्सरसाइज को स्टार्ट करेंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले इस टर्म, टर्म इस चैप्टर में आपको टर्म आएंगे एक वेरिएबल। ठीक है, वेरिएबल बहुत बार प-, पहले आप पढ़ चुके हैं कि वेरिएबल क्या होती है, और एक आपको पढ़ना है कांस्टेंट। ठीक है, वेरिएबल और कांस्टेंट जो प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके हैं। देखिए वेरिएबल किसे कहेंगे, एक क्वांटिटी होता है जिसका क्या होता है, फिक्स वैल्यू नहीं होता है, not fixed value, no fix value, जिसका फिक्स्ड वैल्यू नहीं है उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलेंगे वेरिएबल। ठीक है, और वेरिएबल को जनरली डिनोट करते हैं किससे, ए से लेके जेड लेटर तक। ए से जेड लेटर तक आपको जो दिया हुआ है उससे आपको क्या करना है, इंडिकेट करना है वेरिएबल को। आप स्मॉल लेटर में भी ए से जेड सिंबल दे सकते हैं। ठीक है, चलिए, और कांस्टेंट इसी का जस्ट उल्टा होता है, जिसका हमेशा क्या होता है, फिक्स्ड वैल्यू होता है। क्या बोलेंगे, फिक्स्ड वैल्यू। और quantity which has fixed value, समझ रहे हैं ना, एक ऐसा क्वांटिटी जिसका फिक्स वैल्यू होता है उसको क्या बोलते हैं, हम बोलेंगे क्या, कांस्टेंट। देखिए एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे टू एक्स, देखिए यहाँ टू एक्स है, तो ये टू एक्स जो देख रहे हैं इसमें देख रही है एक्स क्या है, एक्स इज द वेरिएबल, क्या है, X is the variable, and बच्चों टू क्या है, two is the constant, constant. तो ये कह सकते हैं कांस्टेंट जो होती है, जितने भी आपके नंबर्स हैं, ठीक है, जितने भी रियल्स नंबर, मतलब जितने भी नंबर आप पढ़ेंगे सारे नंबर्स क्या हुए, एक तरह से कांस्टेंट कहलाएंगे। समझ गए। चलिए अब इसके बाद वेरिएबल और कांस्टेंट को जब कॉम्बिनेशन करते हैं ना बच्चों तो क्या बनता है, तो उसके बाद एक टर्म आता है algebraic, algebraic expression, algebraic expression चाहे सिंपल एक्सप्रेशन। अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कैसे बनेगा, तो देखिए एक वेरिएबल और एक कांस्टेंट, जब वेरिएबल और कांस्टेंट टर्म हम लोग को ऑपरेशन के साथ, दैट मीन्स, अ, मल्टीप्लिकेशन हो गया, ऐड हो गया, सब्ट्रैक्ट हो गया, डिवीजन हो गया, इसके साइन के साथ जब लिख लेंगे तो वो अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हो गया। जैसे देखिए यहाँ पर आपने टू एक्स देखा तो टू एक्स देखा, यहाँ पर देखिए क्या है, एक वेरिएबल है, एक क्या है, कांस्टेंट है, तो इसको हम अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कहेंगे। उसी तरह देखिए टू एक्स प्लस वन, ये भी आपका एक अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हो गया। देखिए वाई स्क्वायर प्लस वन, देखिए ये भी हो गया। ठीक है, उस तरह two X Y plus Y square plus Z, देखिए ये सब भी आपका क्या है, अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है। इसमें देख रहे हैं कि आप वेरिएबल और कांस्टेंट का क्या हो रहा है, एक कॉम्बिनेशन हो रहा है। अच्छी बात है, कोई, कोई कांस्टेंट नंबर भी अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होगा तो यस, देखिए यहाँ टू भी एक तरह से क्या बोल सकते हैं, एक अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन बोल सकते हैं। तो आपका ये अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एक टू जो होगा ये आपका टू भी एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन हो जाएगा, ठीक है। जैसे टू को आप लिखते हैं टू एक्स पे पावर जीरो, ठीक है, ऐसे लिख देंगे, एक्स पे पावर जीरो वैल्यू वन होता है तो टू भी कोई भी नंबर भी एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन होगा। और देखिए उसके बाद एक बेसिक बताता हूँ कि algebraic expression number of term कैसे पता करते हैं। तो नंबर ऑफ टर्म्स पता करने के लिए देखिए यहाँ पर देखिए ये देखिए ये जो है टोटल टू एक्स है, पहला जो टू एक्स दिखा रहा है ये, ये है क्या है, एक सिंगल टर्म में आ रहा है, तो इसमें एक सिंगल टर्म है। देखिए इसमें एक देखिए प्लस है, दो टर्म प्लस के साथ जुटा हुआ है, यहाँ पर एक टर्म ये है और एक टर्म ये है, तो ये दो टर्म हो गया। इसमें देखिए ये आपका एक ही टर्म है, इसमें देखिए दो टर्म है, इसमें देखिए एक दो तीन, ये मतलब कहते हैं कि जितना प्लस या माइनस साइन के साथ रहेगा ना उतना ही नंबर ऑफ टर्म्स होता है। इसमें नंबर ऑफ टर्म थ्री हो गया, ठीक है। उसके बाद डिग्री एक पहचानना है, देखिए ये आप पहले ही क्लास में पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं समझा रहा हूँ कि डिग्री कैसे पता करेंगे। जैसे कोई आपको ये देखिए, आप ये आपका एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन दिया हुआ है वाई स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, इन किस वेरिएबल में, इस वाई वेरिएबल में आपको दिया हुआ है, इसकी डिग्री पता करना है बच्चों तो कितना हो जाएगा, तो डिग्री होता है जो वेरिएबल पे जो मैक्सिमम पावर होगा, तो वेरिएबल पे मैक्सिमम पावर कितना टू है, तो इसलिए इसलिए इसका डिग्री कितना हो गया टू हो जाएगा, ठीक है, ए समझ गए। तो इस तरह के हमने वेरिएबल कांस्टेंट और अलजेब्रिक एक्सप्रेशन समझ लिए, ठीक है। जब अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को देखिए यहाँ समझिए, जब अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को कोई एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन मैंने लिया टू एक्स प्लस वन को जब इक्वल के साथ लिख देंगे, इक्वल साइन के साथ लिख, जैसे ऐसे लिख लिया two x plus one equal to zero, या तो ऐसे लिख ले या तो लिख ले मान लेते हैं कि टे five, two x plus one equal to five हो गया ना बच्चों, तो यही हो गया तुम्हारा क्या इक्वेशन। और इक्वेशन कैसा इक्वेशन, मैं इसको समझा रहा हूं, इसी को बोलेंगे linear equation in one variable. क्या हो गया, वन वेरिएबल, ठीक है। देखिए एक लिया, अब इसको समझना है कि linear equation in one variable कैसे हुआ, ठीक है। देखिए वन वेरिएबल मतलब एक वेरिएबल, देखिए एक वेरिएबल है, यहाँ पे एक्स वेरिएबल है, एक ओनली वन एक्स वेरिएबल है, ठीक है। देखो लीनियर इक्वेशन का इक्वेशन मतलब यहाँ देखिए इक्वेशन का मतलब क्या है, इक्वेशन इससे बना कि इक्वल का साइन में है, तो कोई भी जब स्टेटमेंट को जब इक्वल के साइन में लिखेंगे तो वो इक्वेशन होगा, ठीक है। चलिए दूसरा ये वेरिएबल आपको समझ में आ गया, ये वेरिएबल हो गया। अब बात करते हैं लीनियर की। लीनियर, लीनियर मतलब जहाँ जिसका डिग्री एक होना चाहिए, क्या होना चाहिए, डिग्री एक होना चाहिए, डिग्री इक्वल टू वन। तो देखिए वेरिएबल पे डिग्री क्या है, वन है, यहाँ पर है ना वन। देखिए ये आपका हो गया linear equation in one variable. तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पे चलेंगे, जनरल फॉर्म ऑफ बच्चों, general form of linear equation, linear equation in one variable. कोई तुमसे पूछ दे कि जनरल फॉर्म क्या हो जाएगा linear equation in one variable का, जो कि ऊपर क्लास में आपको इंट्रोडक्शन होना होगा, लेकिन मैं इसी क्लास में आपको इंट्रोड्यूस करवा देता हूं। तो general form of linear equation जो होता है x plus b equal to zero.
ठीक है, x plus b equal to zero, where condition याद रखना, ए कभी भी जीरो नहीं हो सकता है, लेकिन बी जीरो हो सकता है, ठीक है। और ए बी आर क्या बोलेंगे, रियल्स नंबर। रियल्स नंबर मतलब जिसमें रूट भी आ जाएगा, फ्रैक्शन भी आ जाएगा, डेसिमल भी आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा, कुछ भी सारे नंबर आपको इसमें आ जाएंगे, ठीक है, समझ गए ना। तो ये जनरल फॉर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट ये फार्मूला है, मतलब ये फॉर्म है, इसको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखिए, ये क्लास आपको नाइन्थ में भी पढ़ना है, नाइन्थ में ही आपको इस जनरल फॉर्म को ब-, ब-, पढ़ना ही, इंट्रोड्यूस करना है, लेकिन मैं इसमें बता दिया कि आपका ये general form of linear equation in one variable x plus b y zero हो जाएगा। यहाँ एक्स के वेरिएबल के रूप में है, कोई और वेरिएबल के रूप में भी ले सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं Linear Equation One Variable का। देखिए y, y plus two by three equal to five, देखिए ये भी हो जाएगा। Z minus two z minus three बराबर फाइव, ये भी हो जाएगा। ये सब जितने भी दे रहे हैं ना एग्जाम्पल, सारे के सारे क्या है, linear equation in one variable आपको है। एक एग्जाम्पल बताने आपको इस बतानी है, अगर ये ऐसे रहता तो y square plus one equal to five, क्या यह होगा, पॉसिबल है? तो यह तो इक्वेशन है बच्चों, देखो इक्वेशन मतलब इक्वल के साथ है तो इसलिए इक्वेशन है, बट देखिए यहाँ पर लीनियर नहीं है क्योंकि इस पे वेरिएबल पे पावर डिग्री है, अथी पावर कितना है, टू है, वेरिएबल पे पावर कितना है, या वेरिएबल वाई है वो इसमें पावर टू है, तो यह नहीं होगा। ये आप इसको linear equation in one variable नहीं कहेंगे, यह अगर कहना चाहेंगे तो Linear Equation Two Variable कह सकते हैं। अथी, linear equation in, linear equation in quadratic equation in one variable कहेंगे, जो कि आपको हाई क्लास में पढ़ना है, ठीक है। इसलिए जब भी आप समझ सकते हैं वेरिएबल पर पावर वन रहेगा ना, उसी को आपको यहाँ पे इस उसी पे आ, उसी को क्वेश्चन को आपको यहाँ पे सोल्व करना है। देखिए simple x equal to zero, this is the also linear equation in one variable, ठीक है। Y equal to zero ये भी हो जाएगा। तो इस तरह के आपका देख रहे हैं कि हमने linear equation in one variable को डिटेल पढ़ लिया, ठीक है। अब देखिए कोई भी इक्वेशन है, आप एक बार और इक्वेशन लीजिए, जैसे यहाँ हमने इक्वेशन लिया two x plus one equal to five, तो देखिए इस साइड को एल एच एस समझिएगा, क्या समझिए एल एच एस समझिएगा, और ये साइड को क्या समझिएगा, आर एच एस समझिएगा, ठीक है। L H S left hand side और R H S left hand side, तो एल एच एस में दो टर्म है और आर एच एस में राइट हैंड साइड है, ठीक है, समझ गए। तो ये दोनों आपस में क्या बैलेंस है, मतलब ये two x plus one, two x plus one का जितना कितना वैल्यू होगा फाइव के बराबर होगा, इधर भी फाइव होगा इधर भी फाइव होगा। जब आप तराजू पे इस तरह बैलेंस करोगे तो दोनों बैलेंस क्या, दोनों तराजू पे यहाँ क्या हो गया बैलेंस होगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन का मतलब यही होता है कि लेफ्ट साइड का जितना सोल्यूशन आएगा उतना ही क्या होगा राइट साइड का सोल्यूशन आएगा, ठीक है, डेट मीन्स आंसर होगा।
चलिए अब तो हम लोग एक बेसिक टर्म सारे चीज़ समझ लिए कि Linear Equation in one Variable क्या होता है। देखिए अब इसको सोल्व करने का तरीका क्या होता है, सोल्व करने का तरीका होता है कुछ कुछ लाइक टर्म जो होते हैं लाइक टर्म को एक साइड में लाने का कोशिश करना। जैसे लाइक टर्म में हम समझाएंगे क्वेश्चन के थ्रू। और एक ये समझिए कि देखिए ये इक्वल का साइन है, जब इधर कोई प्लस में टर्म हो तो इधर लेके जाइएगा ना तो बच्चों माइनस में कर देना, या तो अगर इधर माइनस में है तो इधर क्या प्लस कर देना, ठीक है। या तो बोलेगा सर कि इधर से उधर उठा कर ले जाएंगे तो जब हम आर एच एस से ले जाएंगे एल एच एस की तरफ तो वही काम करना है, अगर माइनस है तो प्लस है और प्लस है तो माइनस, ठीक है। उसी तरह बोले कि सर अगर जब गुना के साइन रहेगा तो गुना का साइन रहेगा ना, तो आप इधर से इधर लेके आओगे, मान लीजिए इधर से इधर लेके आओगे तो डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। और अगर डिवाइड इधर से ले जाएगा तो इधर से ले जाओगे तो भागा वाला क्या हो जाएगा, गुना हो जाएगा। तो ये बात को ध्यान देना है, समझ गए ना। अब हम लोग क्वेश्चन के थ्रू अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा कि ये Linear Equation in one Variable का क्या कंसेप्ट है, ठीक है। तो आइए बच्चों हम एक्स्ट्रा एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। कौन सा chapter, एक्सरसाइज नंबर 2.1, 2.1 हम एक्सरसाइज को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए 2.1 में आपको इस तरह क्वेश्चन दिया हुआ है, आसानी से इस क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करते हैं, ठीक है। चलिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या है, देखिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, उसके पहले कह रहा है सोल्व द फॉलोइंग इक्वेशन। देखो सोल्व द फॉलोइंग इक्वेशन का मतलब एक्स का वैल्यू निकालना है। इसमें जितना भी वेरिएबल है ना, कोई भी इक्वेशन का, कोई भी इक्वेशन का सॉल्यूशन कहने का मतलब क्या है, उसका सॉल्यूशन कहने का मतलब उसका वेरिएबल का क्या है, वेरिएबल का वैल्यू निकालना। क्या निकालना, वेरिएबल का वैल्यू निकालना, समझ गए ना। चलो तो देखो पहला नंबर क्वेश्चन को हम लोग सोल्व करते हैं। देखिए x minus two equal to seven है, x minus two equal to seven है। देखिए यहाँ पे एल एच एस में दो टर्म है और आर एच एस में एक टर्म है, और आपको पता है कि x का कोई और टर्म नहीं है, x का कोई और लाइक टर्म नहीं है, लेकिन 2 जो है ये 2 और 7 एक दोनों को लाइक टर्म है, दैट इज दोनों कांस्टेंट है। तो क्या करना है बच्चों, आपको ट्रांसपोज करना है, मतलब कि इसको सोल्व करने के लिए वेरिएबल का वैल्यू निकालने के लिए बच्चों आपको एल एच एस से आर एच एस की तरफ जाना है, कोई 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 टर्म को, कोई कोई टर्म को इधर से इधर आपको क्या करना है, सेंड करना है, ठीक है। चलिए तो हम क्या करें, हमको x का वैल्यू निकालना तो x छोड़ दिए इधर और इक्वल का साइन दे दीजिए, और पहले से यहाँ सेवन है, सेवन रहने दीजिएगा। और देखिए अब इसको क्या करना है हमको, ये अभी एल एच एस साइड में है तो इधर किधर ले जा रहा है, आर एच एस के साइड की तरफ, ठीक है। तो आर एच एस साइड में लेगा तो मैंने अभी बताया कि ये क्या है, माइनस टू किस साइन में है, माइनस में है, तो इधर जाएगा तो बच्चों क्या प्लस में हो जाएगा। अब क्या करना है, इसको और बढ़ाना है, x इक्वल टू और सेवन और टू जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, नाइन हो गया ना, तो यही तो आंसर हो गया, x का वैल्यू आया कि नहीं, दैट इज वेरिएबल का वैल्यू आ गया ना, तो ये आपका आंसर आ गया, समझ गए ना। चलिए अगर नहीं समझ में आएगा तो दूसरा नंबर क्वेश्चन और के थ्रू और भी क्वेश्चन के थ्रू हम समझ लेते हैं। तो y plus three equal to क्या, टेन है। चलो कैसे सोल्व करोगे, तो यहाँ वेरिएबल क्या है, y है, y का वैल्यू निकालना तो उसी तरह y रहने देंगे, तीन को इस साइड में भेजेंगे तो पहले बराबर का साइन दे दो, टेन है और इधर का तो माइनस हो गया, क्यों हो माइनस, देखो ये प्लस में है तो इधर आएगा तो माइनस में हो गया। चलो तो इक्वल टू इसी तरह बढ़ाएंगे तो y इक्वल टू टेन में थ्री गया तो सेवन, बताइए ये आपका आंसर आया कि नहीं आया।
ठीक है। तो बहुत ही आसानी से हम सारे क्वेश्चन को सोल्व कर रहे हैं। थ्री नंबर क्वेश्चन को सोल्व कीजिए, six equal to Z plus two है, देखिए जेड इधर आ गया, ठीक है, आपका ये आर एच एस साइड में जेड आ गया, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, आपको इसको छोड़ दो, ये टू को इधर लेके आ जाओ, तो पहले से सिक्स है माइनस टू आगे बढ़ाओगे ना, बढ़ाओगे तो सिक्स इधर लाओगे तो प्लस में तो माइनस में हो गया टू, इक्वल का साइन दे दो, इधर क्या बचा, खाली जेड बचा। देखो जब भी आप सॉल्यूशन करोगे ना तो धीरे धीरे आपको उसको अकेले करना है, जिसका वैल्यू निकालना है, जिसमें वेरिएबल को अकेले करना है, ठीक है। तो वेरिएबल को अकेले कैसे किया था, अगर वेरिएबल के साथ कोई अगर झूठ जो ऐड में, देखो यहाँ वेरिएबल के साथ ऐड, ऐड है या सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्शन के साइन में है, घटाव के साइन में है, तो पहले उसको हटाएंगे, उसके बाद वेरिएबल का वेरिएबल में कोई है तो उसके बाद हटाएंगे, समझ गए ना। तो देखिए और समझ धीरे धीरे मैं समझाऊंगा अच्छी तरह से आपको समझ में आ जाएगा। सिक्स में से टू गया तो क्या फोर, तो बताइए Z equal to four, that is ऐसे भी लिख सकते हैं फोर इजकल टू जेड, तो जेड इजकल टू फोर, दोनों तो एक ही है, तो ये आपका आंसर हो गया, समझ गए ना। चलिए आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, three by seven plus x equal to seventeen by seven, कैसे सोल्व करिएगा। देखिए देखिए यहाँ पे वेरिएबल है एक्स, एक्स का वैल्यू निकालना तो एक्स छोड़ दीजिए इधर, x equal to seventy by seven और इसको इधर लेके आइए तो माइनस थ्री बाई सेवन हो जाएगा। इसी तरह नीचे बढ़ाते जाना है, बहुत सुंदर राइटिंग में आपको नीचे नीचे बढ़ा बढ़ाते जाना है। ऐसे इसके इक्वल करके यहाँ भी लिखते हैं तो आपको थोड़ा सा ठीक नहीं लगता है, ठीक है, इंप्रेशन नहीं बढ़ेगा टीचर का, तो इंप्रेशन बनाना है ना बच्चों, तो इसको थोड़ा नीचे सिस्टम ढंग से लिखो। तो एक्स इक्वल टू देखो एलसीएम तो लेने आता है सेवन सेवन हो जाएगा, इस सेवनटीन माइनस थ्री हो गया। चलो एक्स इक्वल टू बढ़ाते जाओ और पहले घटाओ सेवनटीन में से थ्री तो फोर्टीन, फोर्टीन बाई सेवन, बताओ कटेगा कि नहीं, क्या टू टाइम में कट गया ना, तो एक्स इक्वल टू टू देखो आया कि नहीं answer, x equal to two आ गया ना। चलो ये भी सोल्यूशन हो गया, क्वेश्चन नंबर फोर भी हम आसानी से बना लिए। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। Six x equal to two, six x equal to twelve, बहुत छोटा क्वेश्चन है लेकिन देखिए अब यहाँ एक्स का वैल्यू निकालना है। अब बच्चों बताओ एक्स के साथ ये सिक्स क्या है, मल्टीप्लिकेशन के साइन में है, गुना के साइन में है कि नहीं। तो मैंने बताया था कि एक्स निकालना है तो ये इंटू के साइन रहेगा, तो सिक्स को जब उधर भेजोगे तो डिवाइड हो जाएगा, तो सिक्स डिवाइड ट्वेल्व, तो पहले से किसको डिवाइड करेगा, ट्वेल्व को डिवाइड करेगा। अगर इधर छोटा नंबर भी है ना, इधर बड़ा नंबर भी, तो वैसा ही लिखना, इधर को पहले ऊपर लिखना और इससे ना डिवाइड कर रहे हैं तो इधर सिक्स इधर ला रहे हैं तो इधर सिक्स से डिवाइड करना है इधर वाला नंबर को, ध्यान देना। तो इस तरह एक कट गया तो कितना हो गया, x equal to two answer हो गया, ठीक है। पांचवा नंबर भी क्वेश्चन सोल्व हो गया। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या है। छठा नंबर क्वेश्चन है आपका t by five equal to ten. यहाँ t by five ten equal to मतलब टी का वैल्यू निकालना है। तो देखो टी है और ये क्या डिवाइड, टी को कौन डिवाइड कर रहा है, फाइव डिवाइड कर रहा है, तो डिवाइड करेगा तो देखिए ये नंबर को हमको उस साइड में भेजना है, तो इधर डिवीजन के साइन में है तो उधर जाएगा तो मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, तो ओनली टी बचेगा बच्चों, और टेन इंटू फाइव कर दीजिएगा तो टी का वैल्यू कितना फिफ्टी हो जाएगा। देखिए एक बार में वेरिएबल का आंसर आ गया, टी का आंसर आ गया, that means इस इक्वेशन का सॉल्यूशन क्या हो गया फिफ्टी।
समझ गए ना। चलिए सिक्स नंबर भी क्वेश्चन सोल्व कर लिए। सेवन नंबर क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है बच्चों, देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन आपका दिया हुआ है two x by three equal to eighteen, इसको सोल्व करना है। चलिए देखिए तो आपको एक्स निकालना है, तो देखिए एक्स का एक्स है, एक्स के साथ दो इंटू है और थ्री डिवाइड है, एक्स के साथ टू इंटू है और थ्री डिवाइड है, तो एक्स निकालना है, तो एक्स तो एक बार में भी दो नंबर को उधर भेजेंगे। तो देखिए पहले थ्री को भेजना चाहते हैं तो थ्री डिवाइड में है तो उधर जाके क्या हो जाएगा इंटू में, और टू क्या है एक्स के साथ इंटू में है तो इधर डिवाइड हो जाएगा। समझ में आया ना, कितना आसानी से बन गया, समझ रहे हैं। यहाँ पे थ्री क्या है, थ्री डिवाइड में इधर डिवीजन में है तो उधर का मल्टीप्लिकेशन हो गया, मल्टीप्लाई हो गया, और इधर एक्स के साथ टू मल्टीप्लाई के फॉर्म में है तो इधर आकर डिवाइड हो गया। चलिए अब इसको काटना है, देखो एटीन और थ्री में से दो की किसी में से कट रहा है तो काट दीजिए, तो ये कट गया नाइन टाइम में। ठीक है बच्चों, तो x equal to nine three जा कितना ट्वेंटी सेवन, देखिए आ गया कि नहीं आंसर, समझ गए ना, कितनी आसानी से आ गया। चलिए सेवन का क्वेश्चन सोल्व हो गया। एट नंबर क्वेश्चन सोल्व करते हैं। One point six equal to y by one point five है, कैसे सोल्व कीजिएगा, तो इसको भी देखिए यहाँ वाई का वैल्यू इधर है, वाई का वैल्यू निकालना है तो ये देखिए वाई से वाई को कौन डिवाइड कर रहा है वन पॉइंट फाइव, तो ये डिवीजन का साइन में इधर है तो इधर जाएगा तो क्या मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, तो वन पॉइंट सिक्स पहले से है छोड़ दीजिए, मल्टीप्लाई के साइन देके वन पॉइंट फाइव लिख दीजिए इक्वल टू वाई। अब तो आपको इसको गुना कर देना है, तो सिक्सटीन में फिफ्टीन में इंटू करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो एटी, सिक्सटीन फाइव एटी और सिक्सटीन जीरो आठ चौदह दो, टू फोर्टी हो गया। टू फोर्टी टू डेसिमल के बाद दे देना है two point four zero y, that is y का वैल्यू तुम्हारा कितना हो गया बच्चों टू पॉइंट फोर लिख सकते हैं नॉर्मली। समझ में आ गया ना। चलिए ठीक है, एट नंबर क्वेश्चन सोल्व कर लिए। नाइन नंबर क्वेश्चन सोल्व करते हैं। Seven x minus nine equal to sixteen है। चलिए कैसे सोल्व कीजिएगा, इसको भी उसी तरह करना है। देखिए पहले मैंने अब देखिए यहाँ समझना है, ये सेवन अब एक्स नहीं है, से एक्स के साथ सेवन है, तो पहले ये जो इंटू में है इसको एक ही बार डिवाइड नहीं करना है। पहले आपको मैंने बोला था कि ये टर्म है, ये जो माइनस नाइन टर्म है, ठीक है, मतलब ये कांस्टेंट पहले इसको भेजना है उधर, तो पहले सेवन एक्स को ऐसे ही छोड़ देंगे, इसके साथ एक्स के साथ कोई अगर गुना में है और उसके बाद कोई टर्म अगर जोड़ में है चाहे घटाव में है माइनस में है तो उसको पहले हटाएंगे टर्म को, तो हटाएंगे तो सेवन एक्स रहने देंगे और सिक्सटीन आई को हटाएंगे डट इस साइड में लाएंगे तो नाइन हो गया प्लस जाके, तो सेवन एक्स इक्वल टू कितना हो गया सिक्सटीन और नाइन जोड़िएगा तो ट्वेंटी फाइव हो गया बच्चों। तो एक्स इक्वल टू देखिए अब एक्स सेवन मल्टीप्लाई हो गया, एक्स सेवन मल्टीप्लिकेशन के रूप में है एक्स के साथ गुना के रूप में है, तो इधर आएगा तो twenty five by seven divide हो जाएगा, तो यही तो आपका आंसर हो गया ट्वेंटी फाइव बाई सेवन। कभी कभी आपको मिक्स फ्रैक्शन में भी दे सकता है एक्स इक्वल टू, तो सेवन थ्री जा twenty one four by seven, ऐसे भी आपको आंसर दे सकता है। समझ गए ना। चलिए तो ये क्लियर हो गया, टेन तक हम लोग बना लिए। चलिए नाइन तक हो गया। टेन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ आपका, देखिए टेन नंबर क्वेश्चन दिया हुआ बच्चों, fourteen y minus eight equal to thirteen, ठीक है। चलिए इसको भी उसी तरह करना है, एट को उधर भेजिए पहले, तो fourteen y equal to thirteen plus eight हो गया, that is a fourteen y equal to बताइए थर्टीन और एट का जोड़ेंगे तो ट्वेंटी वन हो गया। अब वाई इक्वल टू देखिए फोर्टीन आके इधर डिवाइड हो गया तो ट्वेंटी वन में डिवाइड करेंगे फोर्टीन से, अगर कट रहा है तो काट दीजिए, सेवन थ्री जा सेवन से कट रहा है, सेवन थ्री जा सेवन टू जा, तो बताइए आपका आंसर कितना होगा, y equal to three by two answer हो गया, समझ गए ना। चलिए टेन नंबर भी क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। आते हैं eleven number question, seventeen plus six p equal to nine, ठीक है। देखिए कैसे सोल्व होगा बच्चों, तो देखिए इसी तरह सिक्स पी है, इसका वैल्यू निकालना तो सिक्स पी छोड़ दीजिए, इक्वल टू नाइन है और इसको ले जाइएगा तो माइनस सेवेंटीन हो जाएगा उधर, ठीक है। तो यहाँ से six p equal to nine में से सेवेंटीन जाएगा तो माइनस में आएगा एट, ठीक है। तो पी इक्वल टू देखिए माइनस एट और छः डिवाइड कर देगा तो देखिए इससे से कट रहा है तो काट दीजिए फोर टाइम में और थ्री टाइम में, टू से कट गया तो पी का value minus four by three आ गया, नेगेटिव में भी वैल्यू आंसर आ सकता है, ठीक है। तो ए हो गया। और लास्ट क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर है बच्चों, ट्वेल्व नंबर देखिए x by three plus one equal to seven by fifteen है। देखिए लास्ट क्वेश्चन आपका ये दिया हुआ है, कैसे सोल्व करेंगे, इसको भी उसी तरह करेंगे, वन को इधर भेज दीजिए तो एक्स बाई थ्री क्योंकि वेरिएबल पार्ट है, ठीक है, equal to seven by fifteen minus one, ठीक है। कैसे सोल्व होगा तो एक्स बाई थ्री अभी रहने दीजिए, देखिए इसको एलसीएम लीजिए, वन है, वन बाई वन समझना, तब फिफ्टीन वन का एलसीएम फिफ्टीन हो गया और बताइए कितना हो गया, तो ये फिफ्टीन से कट गया तो सेवन माइनस कितना हो गया फिफ्टीन, बताइए कितना हो गया, तो x by three equal to seven में से फिफ्टीन जाएगा तो बच्चों माइनस एट हो गया बाई फिफ्टीन हो गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या करना है, ये देखिए एक्स, एक्स को थ्री डिवाइड कर रहा है तो उधर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो एक्स इक्वल टू क्या हो गया माइनस एट बाई फिफ्टीन, इसमें क्या हो गया गुना हो गया थ्री, ठीक है। अब देखिए ऊपर ये थ्री ऊपर है फिफ्टीन नीचे, तो इससे कट सकता है फाइव टाइम में, दैट इज ये तुम्हारा फाइनल आंसर हो गया बच्चों। क्या यहाँ से एक्स इक्वल टू देखिए ऊपर में आ गया माइनस एट और नीचे में आ गया फाइव, देखिए ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो आई होप सारे क्वेश्चन आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगर किसी भी तरह का प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और हमारे चैनल पे रेगुलर कोर्स कराया गया है क्लास एट, नाइन्थ और टेंथ और सेवेंथ का भी, तो हमारे चैनल्स के थ्रू पढ़ सकते हैं। चाहे कोई भी अगर फ्रेंड्स अगर पढ़ना चाहेंगे तो उनको शेयर करके लाइक करके आप शेयर करा के उसको कहेंगे कि इस चैनल पे ये क्लास आपको कराया जाता है। और प्लीज़ अगर वीडियो बेनिफिशियल लगा होगा तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना, और नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज और इंट्रोडक्शन देखेंगे। Thank you.